HARYANA के पानीपत में ट्रैक्टर से स्टंटबाजी करना युवक को महंगा पड़ गया और स्टंट के दौरान उसकी मौत हो गई। युवक सोमवार को सोशल मीडिया पर रील डालने के लिए ड्राइविंग सीट पर बैठकर चलते ट्रैक्टर को आगे से उठाकर पिछले टायरों पर बैलेंस बना रहा था, लेकिन अचानक ट्रैक्टर पीछे की ओर पलट गया, जिससे युवक स्टीयरिंग और सीट के बीच फंस गया। उसका सिर दोनों के बीच पिस गया। सिर का सारा हिस्सा बाहर की ओर आ गया। ट्रैक्टर पलटते ही मौके पर खड़े युवकों में चीख पुकार मच गई। कड़ी मशक्कत के बाद ट्रैक्टर को सीधा किया, जिसके बाद युवक को वहां से निकाला, लेकिन तब तक उसकी मौत हो चुकी थी। मृतक युवक की पहचान 22 वर्षीय nishu deshwal निवासी गांव कुराड़ जिला पानीपत के रूप में हुई है। करीब डेढ़ साल पहले उसकी शादी हुई थी। वह छह महीने के बेटे का पिता था।
अब कोटा और सीकर जाने की जरूरत नहीं। पिछले 30 साल के श्रेष्ठ अनुभव से लाखों डॉक्टर और इंजीनियर बनाने के बाद कोटा का प्रसिद्ध कोचिंग संस्थान अब महेंद्रगढ़ में भी। कक्षा 12वीं के विद्यार्थियों के लिए 29 फरवरी, 11वीं और प्री फाउंडेशन के विद्यार्थियों के लिए 28 मार्च से नया बैच प्रारंभ, केवल लिमिटेड सीट के साथ। अधिक जानकारी के लिए अभी स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल करें।
निशु दो भाइयों में छोटा था। उसके पिता जसबीर खेतीबाड़ी करते हैं। मृतक के दोस्त बबलू निवासी गांव तामशाबाद ने बताया कि निशु पिछले करीब तीन साल से स्टंट करता आ रहा था। आसपास के कई गांवों में वह स्टंट के लिए फेमस भी था। ट्रैक्टरों के कंपटीशन में भी उसने भाग लिया है और इनाम जीते हैं। निशु ने यूट्यूब, इंस्टाग्राम समेत अन्य प्लेटफॉर्म पर अपने चैनल बनाए हुए थे, जिस पर वह स्टंट की वीडियो पोस्ट करता था। सोमवार सुबह भी वह स्टंट के लिए गांव के खुले खेतों में आया। यहां उसने ट्रैक्टर से कई स्टंट किए, कई वीडियो बना चुका था। आखिर में संदिग्ध परिस्थितियों में उसका बैलेंस बिगड़ गया और ट्रैक्टर पलट गया, जिससे उसकी मौत हो गई। ये ट्रैक्टर निशु का ही था।